हाय फ्रेंड्स, मैं ARTI, online preparation with ARTI में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज का जो वीडियो है ये आपका UGC NET के लिए है, जो दिसंबर 2019 में आपके एग्जाम होने हैं, पेपर वन है। इंपॉर्टेंट MCQ ले लेते हैं शिक्षण अवधारणा और प्रकृति से, यानी TEACHING CONCEPT & NATURE से। इसमें TEACHING CONCEPT & NATURE में ऐसे क्वेश्चंस होते हैं जो आपके CTET एंड UPTET में, यानी tet के एग्जाम में भी पूछे जाते हैं, इसलिए ये वीडियो CTET एंड UPTET वालों के लिए भी है। तो चलिए आइए फिर ले लेते हैं, देख लेते हैं वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो आपके पेपर वन UGC NET के लिए एंड CTET UPTET के लिए जो आपके चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागॉजी से पूछे जाते हैं, खासतौर पे पेडागॉजी से पूछे जाते हैं। तो चलिए फिर जल्दी से ले लेते हैं MCQ, लेकिन वीडियो को लाइक करिए, शेयर जरूर करिएगा ताकि सभी तक इन्फॉर्मेशन पहुंचे, और साथ ही साथ में चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। तो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं ये बहुविकल्पी प्रश्न यानी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन से होते हैं। और चलिए इसमें हम पहला क्वेश्चन जल्दी से ले लेते हैं, देख लेते हैं कि हमारा जो पहला क्वेश्चन है वो क्या है। TEACHING CONCEPT & NATURE से, यानी शिक्षण अवधारणा और प्रकृति से। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट सभी आपके क्वेश्चंस हैं। तो यदि इसमें हम पहला क्वेश्चन देखते हैं तो हमारा पहला क्वेश्चन बनता है कि निम्नलिखित में से कौन सा कक्षा शिक्षण का आधारभूत प्रतिमान है, यानी बेसिक मॉडल है। कक्षा शिक्षण का बेसिक मॉडल, बेसिक मॉडल यानी आधारभूत प्रतिमान कौन सा है? अधिगम का प्रतिमान, निर्देशात्मक प्रतिमान, या फिर ए एवं बी दोनों, या फिर उपरोक्त में से कोई भी नहीं। तो देखिए कक्षा शिक्षण में क्या मेन चीजें होती हैं, क्या चीजें वहां पे की जाती हैं, कक्षा शिक्षण में क्या क्या एक्टिविटी होती है, यदि आप इस चीज को माइंड में रख लेंगे तो इसका आंसर आपको बहुत जल्दी मिल जाएगा। तो इसका जो राइट आंसर है वो आपका हो जाएगा सी, यानी कि ए और बी दोनों। यानी देखिए कक्षा शिक्षण में अधिगम का प्रतिमान यानी अधिगम भी होता है, सिखाया भी जाता है, और साथ साथ में निर्देशात्मक प्रतिमान यानी निर्देशन भी वहां पे दिए जाते हैं। तो इसका जो राइट आंसर है वो सी हो जाएगा, ए और बी दोनों, ठीक है ना। चलिए हम अगला क्वेश्चन ले लेते हैं कि यदि कोई व्यक्ति एक शिक्षक बनना चाहता है तो उसके लिए आधारभूत आवश्यकता क्या है? शिक्षक बनने के लिए आधारभूत आवश्यकता क्या है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका बन सकता है। तो फ्रेंड्स, शिक्षण में वास्तविक रुचि, छात्रों को नियंत्रित करने के बारे में आत्मविश्वास, विषय का ज्ञान या अच्छी अभिव्यक्ति, कौन सी चीजें एक टीचर में होनी चाहिए, ठीक है ना। शिक्षक बनना चाहता है तो क्या उसमें क्वालिटीज इनमें से क्या होनी चाहिए? तो देखिए इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा सी, विषय का ज्ञान, ठीक है ना। क्योंकि टीचर, अ, हर एक सब्जेक्ट का अलग होता है, तो जब तक टीचर को अपने सब्जेक्ट का ही नॉलेज नहीं होगा तो वो टीचर नहीं बन सकता।
मान लीजिए शिक्षण में उसकी वास्तविक रुचि तो है, ठीक है, वो पढ़ाना चाहता है, उसकी रुचि है, उसका इंटरेस्ट है, लेकिन उसे अपने सब्जेक्ट का ही ज्ञान नहीं है, नॉलेज नहीं है, तो बच्चों को कैसे पढ़ाएगा। छात्रों को नियंत्रित करने के बारे में आत्मविश्वास भी है, अच्छी अभिव्यक्ति भी है, लेकिन जब उसे अपने सब्जेक्ट का ही ज्ञान नहीं होगा तो वो पढ़ाएगा क्या। इसलिए यहाँ पे राइट आंसर आपका हो जाता है विषय का ज्ञान। ओके, चलिए हम अगला क्वेश्चन ले लेते हैं। निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सत्य नहीं है? कौन सा सत्य नहीं है, क्योंकि क्वेश्चन बहुत सारे हैं, मैं ऑप्शन यहाँ पे नहीं पढ़ूंगी, ठीक है ना, मैं आपके इनके आंसर बता देती हूँ और क्यों होंगे मैं ये भी आपको एक्सप्लेन कर दूंगी। तो कौन सा सत्य नहीं है, इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, उपरोक्त सभी सत्य नहीं है। अच्छा, उपरोक्त सभी सत्य क्यों नहीं है? शिक्षण सिर्फ एक कला है? जी नहीं, शिक्षा सिर्फ एक कला नहीं है, एक आर्ट नहीं है, ये एक कौशल है। शिक्षा क्या है, शिक्षण क्या है, शिक्षण के बारे में पढ़ा यहाँ पे, तो शिक्षण सिर्फ पढ़ाना एक कला नहीं है, पढ़ाना एक कौशल भी होता है, ठीक है। शिक्षकों को केवल प्रशिक्षित किया जा सकता है, तो ऐसा नहीं है, उनमें कौशल भी होता है। कुछ जो शिक्षक होते हैं पहले से भी ट्रेंड होते हैं, ठीक है ना। शिक्षक सदैव पैदाइशी होते हैं, बिल्कुल नहीं, उन्हें प्रशिक्षित भी किया जाता है। कुछ शिक्षक ऐसे होते हैं जो बचपन से ट्रेंड नहीं होते, तो उन्हें प्रशिक्षित भी किया जाता है। तो इसलिए यहाँ पे सत्य नहीं है, तो उपरोक्त सभी सत्य नहीं है, ये सभी सत्य नहीं है, तो राइट आंसर इसका जो है वो आपका हो जाएगा डी, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। हम अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से शिक्षक में सबसे वांछित कौशल कौन सा है? वांछित कौशल, अब देखिए यहाँ पे आ गई ना कौशल की बात, तो कौन सा वांछित कौशल है? तो यहाँ पे इसका जो राइट आंसर है वो आपका हो जाएगा ए, यानी शिक्षक द्वारा कही गई बात छात्र की समझ में आना। देखिए आप में एक कौशल, आप में एक टैलेंट, आप में वो स्किल होना चाहिए कि आप जो स्टूडेंट को पढ़ा रहे हैं वो उनकी समझ में आए, ठीक है ना। तो शिक्षक द्वारा जो भी बातें बताई जाती हैं, जो भी पाठ, जो भी लेसन समझाया जाता है, वो शिक्षा छात्र के समझ में आना चाहिए, तो वेरी इंपॉर्टेंट होता है। तो एक कौशल जो है ये वेरी इंपॉर्टेंट होता है शिक्षक में होना, कि शिक्षक अपनी बातों को छात्र को समझा सके, ठीक है। चलिए हम अगला क्वेश्चन ले लेते हैं। सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना, यहाँ पे मिलाना है, ओके। तो यहाँ पे दिया हुआ है शिक्षण का स्तर और यहाँ पे मुख्य प्रस्तावक दिए हुए हैं। अब आपको इसमें मिलाना है स्मृत स्तर, ग्रहण शक्ति स्तर, विचारशील स्तर, हर्बर्ट, मॉरिसन और या हंट। मतलब स्मृत स्तर किसके द्वारा प्रस्तावित किया गया, इसके जनक कौन है, ग्रहण शक्ति स्तर किसके द्वारा प्रस्तावित किया गया, इसके जनक कौन है, और इसी तरह से विचारशील स्तर। तो देखिए इसका जो राइट आंसर है, क्योंकि यहाँ पे नीचे कूट भी दिए हुए हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ए, यानी कि जो स्मृत स्तर है वो हर्बर्ट के द्वारा दिया गया है, ग्रहण शक्ति स्तर जो है वो मॉरिसन के द्वारा दिया गया है और विचारशील स्तर जो है वो हंट के द्वारा दिया गया है। तो बिल्कुल राइट सभी सामने लिखा हुआ है, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर है वो ए हो जाएगा। ओके, इसे जरूर याद कर लीजिएगा। इस तरह के क्वेश्चन नेट में बहुत पूछे जाते हैं। आपके यूपी टेट CTET में तो पूछ सकता है कि स्मृत स्तर का प्रतिपादक किसने किया इस तरह से, लेकिन नेट में जो है जनरली इस तरह के सुमेलित वाले क्वेश्चन बहुत पूछे जाते हैं, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा शिक्षण के विभिन्न स्तरों का सही क्रम है? शिक्षण के विभिन्न स्तरों का सही क्रम अब आपको बताना है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन सभी के लिए है, CTET UPTET के लिए तो वेरी इंपॉर्टेंट है, साथ में नेट के लिए भी है। तो इसका जो देखिए राइट आंसर जो है वो आपका हो जाएगा ए, स्मृत स्तर, बोध स्तर, फिर चिंतनशील स्तर होता है, ठीक है। पहले स्मृत ध्यान में रखना, फिर उसको बोध यानी समझ करना, फिर उसका चिंतन करना। तो ए जो है वो राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए हम अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा शिक्षण अधिगम प्रक्रिया यानी टीचिंग लर्निंग प्रोसेस में स्वतंत्र चर है? स्वतंत्र चर कौन सा है, किसमें? शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन आपका है। जिसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा ए, यानी शिक्षक, क्योंकि शिक्षक जो होता है वो स्वतंत्र होता है, ठीक है ना, स्वतंत्र चर है टीचिंग लर्निंग प्रोसेस में। शिक्षार्थी में बाउंडेशन होती है, माता पिता में भी बाउंडेशन होती है, पेरेंट्स में, संस्थान में भी होती है, लेकिन शिक्षक में यानी कि जब वो चाहे तब वो टीचिंग ज्वाइन कर सकता है, जब वो चाहे तो वो छोड़ सकता है, ठीक है ना। लेकिन शिक्षार्थी ऐसा नहीं कर सकता, उसको रीजंस भी देने पड़ सकते हैं और उसको अपनी पढ़ाई भी यहाँ पे करनी होती है। माता पिता भी ऐसा नहीं कर सकते, संस्थान भी ऐसा नहीं चाहता जब चाहे तब स्टूडेंट को निकाल दे, ठीक है ना, एक रीजंस होने चाहिए निकालने के। लेकिन यहाँ पे शिक्षक जो है वो स्वतंत्र चर के रूप में देखा जाता है। तो ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है, तो राइट आंसर इसका हो जाएगा शिक्षक। ओके, चलिए अब हम अगला क्वेश्चन जल्दी से ले लेते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा है, तो इसके लिए हम ऊपर चलते हैं, स्क्रॉल कर लेते हैं। चलिए हम अगला क्वेश्चन ले लेते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सी विधि प्रत्येक शिक्षक द्वारा प्रयोग करनी चाहिए? कौन सी ऐसी विधि है जो प्रत्येक शिक्षक द्वारा प्रयोग करनी चाहिए? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन आपका है। इसका देखिए जो राइट आंसर है वो हो जाएगा ए, विश्लेषणात्मक और संश्लेषणात्मक जो विधि है ये प्रत्येक शिक्षक के द्वारा जो है प्रयोग की जानी चाहिए, ठीक है। सूची एक के साथ सूची दो का मिलान करना है। यहाँ पे फिर से चलिए मिलान कर लेते हैं, क्योंकि नेट के लिए वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन से आ, बनता है, क्योंकि इसमें इस तरह के क्वेश्चंस बहुत आते हैं। लेकिन आप लोगों के लिए भी यूपी टेट CTET के लिए भी यानी टेट के लिए भी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है, क्योंकि यहाँ पे शिक्षण सूत्र दिए हुए हैं और साथ में दिया हुआ मुख्य प्रतिपादक, इसलिए सभी के लिए क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बनता है। संपूर्ण से अंश की ओर, ये क्या है? शिक्षण सूत्र है, टी, TEACHING CONCEPT है, प्रिंसिपल्स है। अब यहाँ पे बताना है इसके जनक कौन है, स्वस्थ अध्ययन और भावना का प्रशिक्षण। तो इसका जो राइट आंसर है वो आपका हो जाएगा ए। यहाँ पे से देखते हैं, यानी कि संपूर्ण से अंश की ओर गेस्टाल्ट मनोविज्ञान की ओर जाना, स्व अध्ययन यानी कि डाल्टन और भावना का प्रशिक्षण मॉन्टेसरी और फ्रोबेल, इन दोनों ने दिया था कि भावना का प्रशिक्षण होना बच्चों में जरूरी है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, इसका ए हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन ले लेते हैं। मैंने कहा सभी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। निम्नलिखित में से कौन सा कथन शिक्षण की प्रकृति को दर्शाता है? शिक्षण की प्रकृति को कौन सा कथन दर्शाता है? तो इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा सी, यानी यह विज्ञान एवं शिक्षण की प्रकृति, तो यह विज्ञान एवं कला दोनों है। क्या है शिक्षण की प्रकृति? क्या है? विज्ञान और कला दोनों है। निम्नलिखित में से कौन सा क्रम शिक्षण के तीन स्तरों को दर्शाता है? कौन सा क्रम शिक्षण के तीन स्तरों को दर्शाता है? तो इसमें देखिए कोड भी दिया हुआ है, आपको कूट दिया है तो यहाँ पे मिलाना पड़ेगा। तो इसका जो राइट आंसर है ए का वो हो जाएगा आपका ए, यानी कि शिक्षण का स्मृत स्तर, साथ में शिक्षण का बोध स्तर और शिक्षण का चिंतनशील स्तर। जस्ट अभी हम देख के आए हैं पीछे तीन स्तर होते हैं, ठीक है ना, जिसको हमने क्रम से लगाया था। तो पहले स्मृत करना, ध्यान करना, फिर उसको समझना, फिर उसका चिंतन करना। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? फर्स्ट, सेकंड एंड थर्ड। तो ये आपके ए में मिल रहे हैं। ओके, चलिए हम अगला क्वेश्चन ले लेते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से शिक्षण में कौन सा मुख्य परिवर्तन आधुनिक समय में मुख्यतः देखने को मिलता है? कौन सा परिवर्तन आधुनिक समय में मुख्यतः देखने को मिलता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, यह शिक्षार्थी विद्या, सॉरी, यह शिक्षार्थी केंद्रित होती जा रही है, यानी जो शिक्षण होता है ये मुख्यतः परिवर्तन होता जा रहा है शिक्षा में, और जो परिवर्तन है वो शिक्षार्थी के यानी कि छात्र के फेवर में हो रहा है कि ये छात्र केंद्रित होती जा रही है शिक्षा। जब शिक्षार्थी आत्मनिर्देशित होता है तो ऐसी स्थिति को दर्शाने के लिए, यानी सेल्फ डायरेक्टेड होता है, तो ऐसी स्थिति को दर्शाने के लिए निम्न में से कौन से शब्द प्रयोग किए जाने चाहिए? यानी कि आत्मनिर्देशित, सेल्फ डायरेक्टेड जब शिक्षार्थी यानी कौन जो पढ़ रहा है छात्र, तो कौन सा शब्द प्रयोग वहां पे करना चाहिए? तो इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा अंडरगोगिकल। कौन सा प्रयोग होना चाहिए? अंडरगोगिकल प्रयोग होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देख लेते हैं यहाँ पे, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट आपके सभी क्वेश्चन है। अब आ जाते हैं हम क्वेश्चन नंबर 14 में। निर्देशात्मक उद्देश्य छात्र के लिए लिखे जाते हैं और जिनमें यह बताया जाता है कि छात्रों से क्या अपेक्षित है। निम्न में से कौन सा लक्षण ऐसे उद्देश्यों से होने चाहिए, यानी उद्देश्य में होने चाहिए। तो जो निर्देशात्मक उद्देश्य होते हैं वो छात्र के लिए लिखे जाते हैं, तो उनमें से कौन से उद्देश्य होने चाहिए निर्देशात्मक उद्देश्य में? सिंपल सा क्वेश्चन है, सिर्फ घुमा दिया गया है। राइट आंसर उपरोक्त सभी हो जाएगा, यानी विशिष्ट उद्देश्य होने चाहिए, न नमूदार होना चाहिए, ठीक है, और साथ में मापने योग्य होने चाहिए। सभी जो उद्देश्य है ये निर्देशात्मक उद्देश्य में होने चाहिए। निम्नलिखित में से कौन सा कथन गतिशील शिक्षण वातावरण के संदर्भ में सही है?
गतिशील शिक्षण वातावरण के संदर्भ में सही है? तो इसका जो राइट आंसर है वो आपका हो जाएगा बी, यानी शिक्षक एक स्वतंत्र चर है और छात्र आश्रित चर है। वेरी इंपॉर्टेंट, देखिए अभी आया था शिक्षक किस तरह का चर है, स्वतंत्र चर है। स्वतंत्र चर के अंतर्गत कौन आता है, तो शिक्षक आता है। क्वेश्चन यदि पूछ दे कि छात्र किस चर के अंतर्गत आते हैं, तो आश्रित चर के अंतर्गत आते हैं, क्योंकि वो शिक्षक के ऊपर डिपेंड होते हैं, इसलिए वो आश्रित चर होते हैं, ठीक है ना। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। निम्नलिखित शिक्षण स्तर में कौन सा स्तर कक्षा के पर्याप्त वातावरण के लिए खुला और स्वतंत्र होना आवश्यक है? ठीक है, निम्नलिखित शिक्षण स्तर में कौन सा स्तर कक्षा के पर्याप्त वातावरण में खुला और स्वतंत्र होना आवश्यक है? तो इसका जो राइट आंसर है वो आपका हो जाएगा चिंतनशील स्तर जो है वो खुला और स्वतंत्र होना आवश्यक है, ठीक है ना। चिंतन करना, और चिंतन मनन तभी हम कर सकते हैं जब हम बच्चों को स्वतंत्रता दें, बाउंडेशन उसमें उनमें ना रखें, ठीक है। पाठ्यक्रम शब्द का क्या अर्थ है? वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत ही आसान है। पाठ्यक्रम शब्द का क्या अर्थ है? तो देखिए पाठ्यक्रम शब्द का अर्थ होता है बी, यानी शैक्षणिक संस्थानों के द्वारा निर्धारित लक्ष्यों को प्राप्त करने हैं, सीखने और अन्य अनुभवों का आयोजन करना। देखिए पाठ्यक्रम कहाँ होता है, यानी सिलेबस, ठीक है ना। हम कहाँ पढ़ते हैं, संस्थानों में, यानी कॉलेजों में, स्कूलों में, विद्यालयों में हम पढ़ते हैं तो शैक्षणिक संस्थान हो जाते हैं। इंस्टीट्यूट में हम पढ़ते हैं तो शैक्षणिक संस्थान हो गए, और वहाँ पे एक निर्धारित लक्ष्य होता है। हर एक सब्जेक्ट, हर एक स्ट्रीम के लिए अलग अलग पाठ्यक्रम होते हैं और वो पहले से ही डिसाइड होते हैं कि ये पढ़ना और ये पढ़ाना है, उन्हीं को हम सीखते हैं, ठीक है ना। तो शैक्षिक संस्थानों के द्वारा निर्धारित लक्ष्यों को प्राप्त करने हेतु सीखने और अन्य अनुभवों का आयोजन करना ही पाठ्यक्रम शब्द कहलाता है। चलिए अगला क्वेश्चन ले लेते हैं। संज्ञानात्मक ज्ञान क्षेत्र का वर्गीकरण निम्न में से किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया था? संज्ञानात्मक ज्ञान क्षेत्र का वर्गीकरण निम्न में से किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया था? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है। तो देखिए बेंजामिन एच डब्ल्यू द्वारा, यानी जिसे हम बोलते हैं ब्लूम, सिंपल हम क्या बोलते हैं, एस ब्लूम बोलते हैं, ठीक है ना, बी एस ब्लूम बोलते हैं, उनके द्वारा इनका सर पूरा जो नाम है वो है बेंजामिन एस ब्लूम के द्वारा संज्ञानात्मक ज्ञान क्षेत्र का वर्गीकरण किया गया था। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये टेट के लिए। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द पहले से सीखी गई सामग्री का उपयोग करने को प्रतिबिंबित है? यहाँ पे ध्यान रखिएगा कि निम्नलिखित में से कौन सा शब्द पहले से सीखी गई सामग्री का उपयोग करने के लिए प्रतिबिंबित है, तो इसका जो राइट आंसर है वो आपका हो जाएगा अनुप्रयोग, ठीक है ना। जो अनुप्रयोग होता है एप्लीकेशन, वो पहले से ही जो सीखी गई सामग्री का उपयोग होता है, ठीक है ना, पहले से सीखी गई सामग्री का प्रयोग करने के लिए प्रयोग किया जाता है। अनु का नाम मतलब ही होता है प्रयोग, हम पहले कर चुके हैं, दोबारा उसका प्रयोग करना। निम्नलिखित में से संज्ञा संज्ञा संज्ञानात्मक ज्ञान क्षेत्र का उच्चतम स्तर कौन सा है? संज्ञानात्मक ज्ञान क्षेत्र का उच्चतम स्तर आपको बताना है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका है। देखिए मूल्यांकन, संज्ञानात्मक ज्ञान क्षेत्र का उच्चतम स्तर मूल्यांकन होता है, क्योंकि मूल्यांकन के बाद कुछ भी नहीं होता है, सीधे वहां पे निर्णय होता है पास या फेल का।
निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सत्तावादी स्तर पर शिक्षण को दर्शाता है? टेट NET के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सत्तावादी स्तर पर शिक्षण को दर्शाता है कौन सा विकल्प? तो इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा शिक्षक केंद्रित जो पद्धति होती है वो सत्तावादी स्तर शिक्षण को दर्शाता है कि जहाँ पे सिर्फ मेन और मेन जो होता है वो टीचर होता है, वो सत्तावादी स्तर हो जाता है। जहाँ पे दोनों होते हैं लोकतांत्रिकवादी स्तर हो जाता है। इस तरह के क्वेश्चंस बहुत पूछे जाते हैं। ओके, चलिए अब हम अगला क्वेश्चन ले लेते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी टू नंबर का ले लेते हैं। ओके, हमारा अगला क्वेश्चन है आ, कूट में ही है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है कि सूची को एक या दो से हमें सुमेलित करना है, मिलाना है। यहाँ पे देखिए विशेषता दी हुई है, यहाँ पे दर्शन दिया हुआ है, अब आपको इसको मिलाना है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट ये है और NET के लिए वेरी इंपॉर्टेंट ये करता है और कभी-कभी tet में भी पूछ लिया जाता है। जैसे क्रिया करके सीखना किस दर्शन के अंतर्गत आता है, तो आपको फिर इसे बताना पड़ेगा। तो चलिए इसका आंसर देखते हैं और फिर इसको मिला लेते हैं। इसको थोड़ा सा हम और पास में कर देते हैं। ओके, तो देखिए यहाँ पे अगर हम कूट में देखते हैं तो इसका जो आंसर है 22 नंबर का वो हमारा बन जाता है बी। ओके, क्या बन जाता है? बी। यानी कि यहाँ पे वन का थ्री क्रिया करके सीखना जो है वो व्यवहारवाद में होता है। व्यवहारवाद का मतलब ही होता है पहले आप करिए फिर सीखिए, तो क्रिया करके सीखना यानी करके सीखना, ठीक है ना। फिर दूसरा हमारा हो जाता है इसमें वन यानी पर्यावरण के माध्यम से शिक्षा, तो ये किसका है? प्रकृतिवाद का। प्रकृति, पर्यावरण क्या है? प्रकृति तो है ना, हम कहते हैं ना हमारी प्रकृति हरी भरी होनी चाहिए, यानी हमारा पर्यावरण हरा भरा होगा तो हमारी प्रकृति हरी भरी होगी। इस तरह से कॉन्सेप्ट आप समझेंगे तो बहुत आसानी से आंसर को सर्च कर लेंगे। तो प्रकृति का संबंध किससे होता है? पर्यावरण से होता है। तो पर्यावरण के माध्यम से शिक्षा, ये प्रकृतिवाद लोगों का कहना है, ठीक है। फिर हमारा ये दूसरा हो गया, फिर हमारा थर्ड हो जाता है, थर्ड का टू हो जाएगा। सत्य, सौंदर्य और भलाई की अनुभूति यानी आदर्शवाद। आदर्शवाद ऑलवेज जो होता है वो सत्य और सौंदर्य की पूजा करता है, सत्य की पूजा करता है। और जहाँ पे सत्य आए सीधे आप टिक लगा दीजिए आदर्शवाद में। और फोर नंबर का जो है वो फोर हो जाएगा, या दुनिया जिस रूप में अब और यहाँ है, ठीक है, दुनिया जिस रूप में अब और यहाँ है, ये यथार्थवाद है। जो जिस रूप में उनको उस वक्त मिलता है वो उसको उसी वक्त सही मानते हैं, ठीक है। पहले क्या हुआ आगे क्या होगा वो इसमें बिलीव नहीं करते। उनका ये मानना होता है कि यथार्थ में रियलिज्म यानी रियल में इस समय जो हो रहा है उसको वो सत्य मानते हैं। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है सभी के लिए। बौद्धिक कौशल किस ज्ञान क्षेत्र के द्वारा प्रतिबिंबित होते हैं? बौद्धिक कौशल किस ज्ञान क्षेत्र के द्वारा प्रतिबिंबित होते हैं? तो इसका राइट आंसर ए हो जाएगा। देखिए संज्ञानात्मक ज्ञान क्षेत्र के द्वारा, क्योंकि संज्ञानात्मक में ही कॉग्निटिव में हम किसको शामिल करते हैं? बौद्धिक क्षमता को शामिल करते हैं। निम्नलिखित में से किस के द्वारा दृष्टिकोण, मूल्यों और हितों को प्रतिबिंबित किया जाता है? तो देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा भावात्मक क्षेत्र में जो है, भाव में हम किस चीज़ को देखते हैं? मूल्य को, हित को, सभी चीज़ों को, दृष्टिकोण को हम देखते हैं। शिक्षण वाला हमने पहला जो वीडियो डाला था जिसमें मैंने आपको समझाया था ब्लूम का वर्गीकरण, ये ब्लूम के वर्गीकरण के अंतर्गत है। संज्ञानात्मक, भावात्मक, क्रियात्मक, जरूर देख लीजिएगा, वीडियो अवेलेबल है। निम्नलिखित में से कौन सा ज्ञान क्षेत्र शारीरिक कौशल से संबंधित है? शारीरिक कौशल से संबंधित है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मनोसंचालित जो ज्ञान क्षेत्र होते हैं, यानी मन से जो आप काम करते हैं वो किसमें, सॉरी वो किसमें, जो मन से संबंधित काम होते हैं वो किससे संबंधित होते हैं? ज्ञान कौशल से संबंधित होते हैं, यानी कि मनोसंचालित ज्ञान क्षेत्र से संबंधित होते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक उदाहरण संज्ञानात्मक ज्ञान क्षेत्र के रूप में उद्धृत किया जा सकता है? संज्ञानात्मक ज्ञान क्षेत्र के रूप में किसे आप शामिल कर सकते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा किसी विशेष विषय का वर्णन करना जो है संज्ञानात्मक ज्ञान क्षेत्र के रूप में आप कर सकते हैं। निम्नलिखित में से किसको शिक्षण के संदर्भ में मनोसंचालित के उदाहरण के रूप में लिया जा सकता है? शिक्षण के संदर्भ में मनोसंचालित के रूप में आप ले सकते हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, प्रयोग करना। ठीक है, प्रयोग करना को हम क्या कर सकते हैं? मनोसंचालित के रूप में हम ले सकते हैं। अब हम नेक्स्ट देख लेते हैं क्योंकि इसमें जो क्वेश्चंस है वो ज़्यादा हैं। चलिए जल्दी से हम नेक्स्ट ले लेते हैं, ओके, ताकि जल्दी से ये क्वेश्चंस हो जाए। हमने 40 क्वेश्चंस इसमें लिए हैं। निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन जो है वो असत्य है? अब यहाँ पे असत्य हमें बताना है कि कौन सा जो कथन है वो असत्य है, ठीक है ना। चलिए इसको मैं इस तरह से कर देती हूँ और जल्दी से ले लेती हूँ। तो इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा ए, यानी शिक्षा और शिक्षण एक ही अवधारणा है, ये असत्य है, ठीक है ना, दोनों अलग-अलग अवधारणाएं हैं। निम्नलिखित में से कौन सा शिक्षण के क्षेत्र में विशेषज्ञता को दर्शाता है? शिक्षण के क्षेत्र में विशेषज्ञता को दर्शाता है, तो इसका देखिए जो राइट आंसर है वो आपका डी हो जाएगा। उपरोक्त सभी अवधारणाओं का ज्ञान, शिक्षण कौशल का ज्ञान, निर्णय लेने का कौशल का ज्ञान, ये सभी जो है शिक्षा के क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं। निम्न में से किस प्रकार का व्यक्तित्व शिक्षण के दृष्टिकोण से सबसे अधिक अनुपयुक्त है? अनुपयुक्त है, इस चीज को याद रखिएगा, व्यक्तित्व शिक्षण के दृष्टिकोण से। तो इसका जो राइट आंसर है वो आपका हो जाएगा सी, यानी जिसके शिक्षण में कोई अभिरुचि नहीं है, व्यक्तित्व शिक्षण के दृष्टिकोण से वो अनुपयुक्त होगा। निम्न में से कौन से अध्याय अध्यापन के सिद्धांत है? अध्यापन के सिद्धांत, टीचिंग के सिद्धांत कौन से हैं निम्न में से आपको बताना है। तो इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा आपका, क्योंकि इसका आंसर आपको कूट में देना है, ठीक है ना, अध्यापन के सिद्धांत के अंतर्गत। तो इसका राइट आंसर डी यानी उपरोक्त सभी हो जाएगा। अध्यापन के सिद्धांत के अंतर्गत जो आपका है वो आ जाता है मनोवैज्ञानिक से तार्किक की ओर और विश्लेषण से संश्लेषण की ओर, मूर्त से अमूर्त की ओर, प्रकृति का पालन करना। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सभी आपके हैं।
निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प विश्लेषण के अर्थ को दर्शाता है? विश्लेषण भी संश्लेषण विधि। तो विश्लेषण का मतलब यहाँ पे क्या होता है, अब आपको यहाँ पे ये बताना है। तो विश्लेषण का अर्थ यहाँ पे होता है ए यानी संगठक भाग में एक समस्या का हल ढूँढने की क्षमता, यानी कोई एक चीज दी हुई है और मतलब संपूर्ण नहीं, एक अंश संगठक में यानी घटक में कोई एक चीज है उसको घटक में उसको हमने अलग कर दिया, फिर उसकी समस्या का हम हल ढूंढते हैं विश्लेषण में, और संश्लेषण में हम संपूर्ण का हल ढूंढते हैं, ठीक है ना, इस चीज को याद रखिएगा। निम्नलिखित में से कौन से शब्द कक्षा शिक्षण में विषय वस्तु को सरल ढंग से प्रस्तुत करने के नियमों के लिए प्रयुक्त किए जाते हैं? कौन से शब्द कक्षा शिक्षण में विषय वस्तु को सरल ढंग से प्रस्तुत करने के नियमों के लिए प्रयुक्त किए जाते हैं? तो इसका जो राइट आंसर है वो बी हो जाएगा, शिक्षण सिद्धांत। भाई शिक्षण में विषय वस्तु को सरल ढंग से प्रस्तुत करने के लिए शिक्षण सिद्धांत प्रस्तुत किए जाते हैं। शिक्षण सिद्धांत के जरिए तो हम शिक्षण को सरल कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प शिक्षक को शिक्षक को कम विद्यार्थी वाली कक्षा में शिक्षण को अधिक प्रभावी बनाने में प्रयोग लाना चाहिए? यानी जो ये विकल्प दिए हैं इनमें से शिक्षक को कम विद्यार्थी वाली कक्षा में शिक्षण को अधिक प्रभावी बनाने में प्रयोग, जहाँ पे विद्यार्थी कम है ऐसी कक्षा में कौन सा विकल्प टीचर यूज करे? सीधा सा क्वेश्चन आपसे ये पूछ रहा है। तो इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा डी, उपरोक्त सभी, यानी कि अधिगम संबंधी समस्याओं की पहचान करना, छात्रों पर व्यक्तिगत ध्यान देना, अनुदेशन को छात्रों के बीच की विभिन्नताओं को ध्यान में रखकर बनाना, ये सभी चीजें जो है शिक्षक को प्रयोग करना चाहिए कम विद्यार्थी वाली कक्षा में। ओके, चलिए अब अगला क्वेश्चन हम जल्दी से ले लेते हैं। थर्टी फाइव नंबर का हम क्वेश्चन ले लेते हैं। निम्नलिखित में से शिक्षण व्यवसाय के प्रारंभ में सबसे महत्वपूर्ण एकल कारक कौन सा है? सबसे महत्वपूर्ण एकल कारक कौन सा है? तो इसका जो राइट आंसर है वो सी हो जाएगा, यानी शिक्षक को अपना व्यक्तित्व और क्षमता को कक्षा और छात्रों में संबंधित करना सबसे महत्वपूर्ण एकल कारक होता है शिक्षण व्यवसाय में। निम्नलिखित में से कौन सा कथन प्रभावी शिक्षण के संदर्भ में सही है? क्वेश्चन को समझिएगा, प्रभावी शिक्षण के संदर्भ में सही है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, यानी कि शिक्षकों द्वारा छात्रों को सीखना और समझना, छात्रों को आप सिखाना और समझना, यानी छात्रों को आप सिखाइए और उनको समझिए, ये प्रभावी शिक्षण का एक मेन सूत्र ही है। सूची एक सूची दो से मिलान करना है। यहाँ पे दार्शनिक दिए हुए हैं और दर्शन दिए हैं, यानी बताना है किन दार्शनिक के कौन से दर्शन है। तो इसका जो राइट आंसर है वो हम कर लेते हैं सेलेक्ट सी यानी कि ये वाला, तो वन का थ्री टैगोर यानी बालक सभी प्रकार की पुस्तकों से अधिक महत्वपूर्ण है, ठीक है। फिर सेकंड विवेकानंद ने कहा कि योग शिक्षा का एक माध्यम है। और महात्मा गांधी ने क्या कहा था? महात्मा गांधी ने कहा था कि सामंजस्यपूर्ण, ओके, थ्री का वन सामंजस्यपूर्ण व्यक्तित्व का विकास करना, और फिर बौद्ध धर्म जो है वो है कर्म का सिद्धांत करना। यहाँ पे एक ऑप्शन ज़्यादा दे दिया गया है, लेकिन आपको मिलाना यहाँ फिफ्थ का कोई भी मतलब नहीं है, ठीक है ना। चलिए हम अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा है? यह किसने कहा है कि शिक्षा मानव निर्माण है जो चरित्र निर्मित करती है, मन की शक्ति बढ़ाती है, ज्ञान का विस्तार करती है और जिसके द्वारा आदमी अपने पैरों पर खड़ा हो सकता है। यह कथन किसका है? वेरी इंपॉर्टेंट है। तो देखिए स्वामी विवेकानंद का ये कथन है, ठीक है। किसका है? स्वामी विवेकानंद ने कहा था कि मानव जो शिक्षा जो है मानव निर्माण है, मानव का निर्माण जो है शिक्षा से होता है, चरित्र का निर्माण भी शिक्षा से होता है, मन की शक्ति भी शिक्षा से बढ़ती है। ओके, निम्नलिखित में से कौन सी गतिविधि शिक्षण प्रक्रिया में सबसे पहले आनी चाहिए? कौन सी गतिविधि शिक्षण प्रक्रिया में सबसे पहले आनी चाहिए? तो इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा उपरोक्त सभी उद्देश्यों का निरूपण करना, शिक्षण उद्देश्य की योजना बनाना, छात्रों की रुचि के बारे में जानना, ये सभी जो गतिविधि हैं शिक्षण प्रक्रिया में सबसे पहले आना चाहिए। और इसीलिए क्वेश्चन को घुमाया जाता है। अब यहाँ पे आपको लगेगा कि शिक्षण प्रक्रिया में सबसे पहले आना चाहिए तो चार में से एक ही आंसर कोई होगा और आप एक में से टिक करके चले आएंगे, आंसर गलत हो गया। जी नहीं, शिक्षण प्रक्रिया में ये जो तीनों होती हैं, तीनों जो <clears throat> गतिविधि होती है वेरी इंपॉर्टेंट होती है। चलिए लास्ट क्वेश्चन ले लेते हैं। हमारा लास्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन प्रभावी शिक्षक में सम्मिलित है? प्रभावी शिक्षण में, शिक्षण में सम्मिलित है। ओके, तो इसका जो राइट आंसर है वो आपका हो जाएगा सी, यानी शिक्षक और छात्र दोनों सक्रिय होते हैं प्रभावी शिक्षण में। तो आज हमने 40 क्वेश्चंस लिए, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट आपके क्वेश्चंस हैं। ये जो क्वेश्चन है ये है शिक्षण अवधारणा और प्रकृति से, यानी TEACHING CONCEPT & NATURE से, जो नेट के साथ साथ में CTET यानी टेट के जितने भी एग्जाम्स होते हैं सभी के लिए वेरी इंपॉर्टेंट होता है। ये 40 क्वेश्चन यदि आपने पढ़ लिए तो 100 नंबर आपके 4 या 5 जो नंबर है 100% में से 4 या 5 नंबर आपके इसी से निकल के आ जाएंगे। तो ये वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा, पीडीएफ डिस्क्रिप्शन बॉक्स से ले लीजिएगा और साथ में चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर लीजिए। नेक्स्ट वीडियो का वेट करिएगा, उस वीडियो के साथ हम आपसे फिर मिलते हैं। तब तक के लिए टेक केयर, बाय।